TVS Raider 125 का फेसलिफ्ट वेरिएंट इंडिया में लॉन्च होने वाला है भाई। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 2023 ख़त्म हो चुका है और 2024 आने ही वाला है। तो अब जो है भाई Raider का एक फेसलिफ्ट वेरिएंट इंडिया में लॉन्च होगा, जिसमें कि आपको बहुत सारे नए चेंजेस और बहुत सारे नए अपडेट्स मिलेंगे। ये गाड़ी बिल्कुल ही रिफ्रेश होने वाली है, मतलब भाई गाड़ी में आपको बिल्कुल ही नए कलर्स, नए ग्राफिक्स और नए फीचर्स ऐड ऑन होने वाले हैं। तो आज इस वीडियो में हम आने वाली Raider फेसलिफ्ट के बारे में फुल डिटेल Review करने वाले हैं। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं गाड़ी के लुक्स। तो भाई गाड़ी के looks definitely A to Z redesign हो रहे हैं। इसमें आपको मिल जाएगा अब प्रोजेक्टर का हेडलाइट। जी हाँ भाई, ये गाड़ी अब आपको मिल जाएगी प्रोजेक्टर के साथ। साथ ही इसमें आपको मिलने वाले हैं एलईडी के डीआरएल, जो कि प्रोजेक्टर के ऊपर रहेंगे। और भाई जो शेप डीआरएल का आपको अभी मिल जाता है वही शेप मिलेगा, शेप में कोई चेंजेस नहीं होंगे डीआरएल के, सिर्फ आपको सिंगल मिल जाएगा प्रोजेक्टर। बाकी यार गाड़ी में आपको स्प्लिट सीट ही देखने को मिलेगी। ग्रैब रेल अब आपको मिलने वाले हैं स्प्लिट के, जो कि इस गाड़ी की कमी थी। और भाई कमी तो एक और थी, वो था गाड़ी का किक स्टार्ट ना होना। तो इसमें भाई आपको किक स्टार्ट नहीं मिलेगा, उसका वेट मत करो। बाकी यार आगे आपको मिल जाता है सस्पेंशन टेलीस्कोपिक का, पीछे मिल जाता है मोनोशॉक, ये बिल्कुल सेम रहने वाला है। ब्रेकिंग का जो सिस्टम है उसमें चेंज होगा, आगे और पीछे आपको डिस्क ब्रेक मिल जाएगी। और भाई ये एक ऑप्शन में होगा, पीछे आपको ड्रम ब्रेक का भी वेरिएंट मिलेगा, वेट कर लेना। बाकी यार इसका भाई जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो आपको मिलेगा सिंगल चैनल एबीएस के साथ। और भाई जो एबीएस है वो कंपलसरी नहीं रहेगा, ऑप्शन के तौर पे वो भी रहेगा। बाकी आगे आपको भाई जो टायर की प्रोफाइल है वो आपको 90 से 100 सेक्शन की देखने को मिल जाएगी, प्रोफाइल टायर की वाइड हो जाएगी। पीछे के जो टायर्स हैं वो आपको मिलने वाले हैं 120 से लेके 130 के बीच में, वो भी वाइड हो जाएंगे। और जो टायर्स हैं वो आपको 17 इंच के मिलेंगे, अलॉय व्हील के साथ आएंगे, टायर्स ट्यूबलेस रहेंगे। गाड़ी का जो इंजन है वो आपको चेंज मिलेगा, मतलब रहेगा तो 125 सीसी का ही, लेकिन जो भाई टेक्नोलॉजी है, जो गाड़ी का ट्यूनिंग है वो चेंज हो जाएगा। इस गाड़ी में आपको 124.8 सीसी का air plus oiled cooled two valve single cylinder engine मिलेगा। पावर जो है ये गाड़ी आपको 12 एचपी के आसपास का दे देगी और टॉर्क आपको ये गाड़ी 12 एचपी 12 एनएम के आसपास तक का दे देगी। क्योंकि भाई इसमें आपको मिलने वाला है बिल्कुल ही नया वेरिएंट, जिसे कि भाई आप लोग जानते होंगे आर आर के नाम से। तो वो जो लाइनअप है, वो जो प्लेटफॉर्म है वो इसमें यूज़ होगा। गाड़ी में आपको 5 गियर ही मिलेगा। माइलेज जो है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। गाड़ी का जो माइलेज है वो आपको 55 से लेके 60 का मिलेगा। और जो टॉप स्पीड है वो भाई कंपनी क्लेम करती है अभी 99 की, और ये गाड़ी ईजिली अचीव कर देती है अभी भी 120 के आसपास तक का। और भाई जो वेरिएंट लेटेस्ट वाला आएगा 2024 वाला, वो आपको टॉप स्पीड 128 तक का देगी। अभी भाई गिरते पड़ते 125 तक पहुंच जाती है, तो परफॉर्मेंस में भी दो तीन का फ़र्क आ जाएगा। बाकी यार इसमें आपको मिलेंगे दो वेरिएंट कंसोल को लेकर भाई। गाड़ी में आपको डिजिटल कंसोल और आपको भाई टीएफटी कंसोल दोनों मिलेगा। इसमें जो है भाई आप अपना मोबाइल फ़ोन भी कनेक्ट कर सकते हो, message, call, turn by turn navigation सब कुछ दिखाएगा। मोबाइल चार्जिंग का पोर्ट मिल जाएगा। साथ ही भाई इसमें आपको मिल जाएगा हेलमेट का नेविगेशन, एबीएस की लाइट, और भाई इसमें आपको मिल जाएगा टेको टेकोमीटर, स्पीडोमीटर और आरपीएम भी मिलने वाला है। और साथ भाई इसमें आपको मिल जाएगा गियर इंडिकेटर। बाकी यार गाड़ी में आपको बिल्कुल ही रिफ्रेश कलर्स एंड ग्राफिक्स मिल जाएंगे। और इसका भाई जो वेरिएंट है फेसलिफ्ट, ये लॉन्च होगा 2024 के मिड तक का। अभी भाई शुरुआत में लॉन्च नहीं होगा। इसका जो प्राइस है वो 10 से ग्यारह हज़ार रुपये बढ़ेगा। और भाई तब ये गाड़ी मान के चलो एक्स शोरूम आपको मिल जाएगी एक लाख दस से एक लाख पंद्रह के बीच में एक्स शोरूम, और ये कंफर्म प्राइस नहीं है। बाकी यार गाड़ी के जो बॉडी पैनल्स हैं जैसे कि tank flap, tank seat cowl और इंजन काउल, ये भी चेंज होने के फुल चांसेस हैं। इसमें भाई आपको बिल्कुल ही नए लोगो मिल जाएंगे हॉर्स के, बिल्कुल ही भाई नया आपको मिल जाएगा रीडिज़ाइन, रिफ्रेश Raider का थ्री डी में लोगो, जो कि बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी ये बाइक रहने वाली है। और इसकी जो कंपटीशन है वो सीधे रखी जाएगी पल्सर 125, एन एस 125 से, और ये गाड़ी अभी भी बीट करती है और तब भी बीट करेगी। आप चाहे तो वेट कर सकते हैं। तो भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।